नमस्कार मैं हूं दिपिकार शर्मा आप देख रहे हैं रितम आज अमेरिका में राष्टपती चुनाव है और पूरी दुनिया की नजर इस पर टिकी कुई है क्योंकि इसके नतीजे पूरे विश्व को प्रभावित करेंगे ऐसे में सत्ता किसके हाथ आएगी ये भारत के लिए भी बेहद एहम है अमेरिका में कमला हैरिस सत्ता परकाबिज होंगी या डॉनल्ड ट्रम्प इसका भारत पर क्या प्रभाव पड़ेगा इसके लिए एक नजर इतिहास पर और एक नजर चुनावी बादों पर डालना बेहद जिन्दी है इतिहास में जहांके तो वर्ष 1993 भी बिल क्लिंटन के राष्टपती बनने से लेकर अब तक विभिन राष्टपतियों के साशनकाल पर गौर करने पर पता चलता है कि डेमोक्रेट्स के समय अर्थ व्यवस्था और शेयर बाजार ने पहतर प्रदर्शन किया तो वहीं इस दोरान एक दो मौकों को छोड़ दे तो भारतिय शेयर बाजारों का प्रदर्शन अमेरिका के मताबिक ही रहा बात करें चुनावी बादू की तो चुनाव प्रचार के दोरान डेमोक्रेट उमीदबार उपर राष्टपती कमला हैरस और रिपब्लिकन प्रत्याशी पूर्व राष्टपती डोनाल ट्रम्प ने अपनी अपनी भावी आर्थिक नीथियों का अलान किया दोरू ने अमेरिकी नागरिकों को रहन देने और अमेरिका की अर्थवेवस्था को गती देने का बादा किया है लेकिन इस मंजिल पर पहुचने के लिए दोरू के राष्टे काफी अलग है अमेरिका के 23 नोबेल पुरुसकार प्राप्त अर्थ शास्त्रियों ने कमला हैरिस के तरीकों को बहतर बताया है अर्थ शास्त्रियों के रुसार हैरिस की नीतियों से 10 वर्षों में अमेरिका पर 4 लाक करोड डॉलर का कर्ज बढ़ेगा जबकि ट्रंप की नीतियों से कर्ज 7.8 लाख करोड डॉलर पढ़ने का अनुमान है महीं चुनाप के नतीजों से भारत अमेरिका संबंध खास प्रभावित नहीं होगे विशेशग्यों का कहना है कि पिछले एक दर्शक में अमेरिकी निवेशकों ने भारत के टेक्नलोजी, इंफ्रास्ट्रक्चर और एनरजी सेक्टर में काफी रूची दिखाई है ऐसा लगता नहीं है कि कोई राजनितिक सोच इन कारुबारी फैसलों को बातित करेगी हलकिन चुनावों में प्रवासी भारतियों, रक्षा सायोग और व्याबार समझोतों का मुद्धा बेहद एहम माना जा रहा है ऐसे में ये जानना जरूरी है कि दोड़ों पार्टियों और नेताओं का इन मामलों पर क्या रुख है प्रवासी भारतियों के मामले में दोड़ों पार्टि के उम्मीदवारों के रुख अलग है कमला हैरिस शेत्र में संदुलिक नीती की बात करती है कमला हैरिस पुशल श्रमिक वीजा जैसे की H-1B का विस्तार करने का समर्थन करती है ऐसे में आगरिक्ता देने के तरीके दूंडने सहित हैरिस का संतुलिक दृष्टि कोड अमारिका में रहने वाले भारतिय परिवारों को स्थर्ता और सुरक्षा प्रदान कर सकता है इसके विपरीत ट्रम्प की सख्त सीमा नीतिया अधिक चुनोती पूर्ण बातावरण बरा सकती है जिसे भारतिय कंपनियों और लोगों के लिए पुश्किलिप पैदा हो सकते हैं सख्त शिक्षा अधारित मानदटों के लागू होने से अकुशल श्रमिकों पर प्रभाव पड़ सकता है हाला कि IT सेवाओ पर इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा कमला हैरिस बहुपक्षिय व्यापार समझोतों और शेत्रिय सहयोग जैसे इंडो-पैसिफिक आर्थिक धांचा पर जोर के दी हैं वहीं ट्रम्प की नीतियां वैशुक व्यापार में रुकावटे पैदा कर सकती हैं लेकिन ये भारत के लिए अमेरिकी बाजार में चीनी आयात को चुनौती देने के अफसर खोल सकता है कमरा हैरिस और बाइडन के कारेकाल के दोरान इंडिस एक्स जैसे पहलो के माध्यम से दक्षिर एशिया में चीन को संतुलित करने के लिए इंडो-पैसिफिक साज़दारी को मस्बूत करने पर जोर दिया गया बाइडन और हैरिस ने प्रोध्योग की हस्तानतरण, सहुत पादन और आपूर्ती श्रंखलाओं के एकिकरण और तेजस मार्क टूर लड़ा को विमानों के लिए जी-ई इंजिनों के को प्रोडक्शन पर जोर दिया बाइडन के कारेकाल में साल 2024 में भारत का नर्याद 4,400 करोड रुपए के सबसे उचिस्तर पर पहुँच गया कमला हैरिस की उभरती हुई टिक्नलोजीज पर पहल और G7 के जर्ये रणनीतिक पुनरघटन से भारत इंडो पैसिफिक में अमेरिकी रणनीती का आधार बन जाएगा दूसरी ओर ट्रम्प को 2017 में कौर्ड साज़दारी को पुनरघवित करने के निर्णे का श्रह दिया जाता है वही कौर्ड को मजबूत करने और दक्षिडपूर्व एशिया में भारत को सशक्त बनाने के ट्रम्प के रुख से रक्षा और अंतरिक्ष के लिए हाडवेर और टेक्नलोजी की बेहतर सोर्सिंग हो सकती है इसके अलावा कमला हैरिस मेडिकेर का नीची करन, दवा की कीमतों में सरकारी हज्ट शेप को कम करने और स्वास्ते बीमा बाजारों को नियंतरण मुक्त करने का समर्थन करती है इसे भारतिये जनरिक फर्मू के लिए कीमतों में सुधार हो सकता है वही ट्रम्प के कारेकाल में भारते कमपनियों को 2017 से 2019 के बीच FDA मुतों का सामना करना पड़ा जानकारों का कहना है कि चू की चुनाव परिणाम रक्षा, इमिग्रेशन और उर्जा जैसे शेत्रों को आकार देंगे इसलिए भारत के लिए ये महतपूर्ण है कि वह अमेरिकी नीतिगत बतलावों का आंकलन करे और उनमें से किसी भी परिणाम को स्पष्ट रूप से फेरेबल और अनफेरेबल माने बिना उसके अनुसार खुद को ढाल ले रितम मीडिया की नई एप आ गई है जी हाँ देश की उभरती हुई बहुभाशी मल्टी मीडिया रितम एप का नया वर्जन लॉंच कर दिया है इस नए अपडेट के साथ मिलेंगे आपको धेर सारे मज़ेदार फीचर्स जैसे ही आप एप खोलेंगे आपको सबसे ताजी खबरों का सेक्शन लेटिस्ट न्यूज मिलेगा इसमें आप देश दुनिया की हर खबर पी आ एच और देख सकते हैं साथ ही इस डे इन हिस्ट्री में जानिये इतिहास की खास बाते रितम मीडिया ने खास आपके लिए टीवी और वेब सीरीज सेक्शन जोड़े हैं अब देखिए अलग-अलग न्यूज चैनल्स और मज़ेदार कहानिया और हाँ सिटीजन जर्नलिस्म को बढ़ावा देने क के लिए वीडियो सेक्शन भी है यहां आप अपने इलाके की बातें सब तक पहुचा सकते हैं खास कर महिलाओं और युवाओं के लिए भी अलग-अलग टैब्स हैं जो उनकी पसंद और जरूरतों को ध्यान में रख कर बनाए गए हैं तो अब इंतजार कैसा है फटाफट गूगल प्ले स्टोर या आयोस पर जाएं और रितम आप डाउनलोड कीजिए सबसे पहले पाईए अपडेटेड न्यूज